पांच, विशिष्ट ज्यान, निजी अनुभव या अवलोकन, दौलत मंद बनने की ओर चौथा कदम, ज्यान के दो प्रकार का होते हैं, पहला सामान्य ज्यान और दूसरा विशिष्ट ज्यान, सामान्य ज्यान चाहे जितना भी अधिक हो, संपत्ती के संग्रह के मामले में यह बहुत अधिक उप्योगी नहीं होता है, इनसान के पास सामान्य ज्यान के जितने भी रूप हो सकते हैं, सभी बड़े विश्व विद्यालियों में ये सभी रूप पाए जाते हैं, अधिकतर प्रोफेसरों के पास बहुत कम धन होता है। ज्यान देना उनकी विशिष्टता होती है। लेकिन वे इस ज्यान के संगठन और इसके उप्योग के विशेसग्य नहीं। प्रयोग न किया जाएं। इस तथ्य की समझ का अभाव ही वह सबसे बड़ा कारण है। जिसकी वजह से अधिकांश लोग इस धारणा में विश्वास रखते हैं कि ज्यान ही शक्ती है, ऐसा कोई नियम नहीं है। ज्यान केवल संभावित शक्ती है। यह शक्ती तभी बनती ह जब इसे कार्य की निश्चित योजनाओं में संगठित किया जाएं और किसी निश्चित लक्ष की प्राप्ती के लिए इसका उप्योग किया जाएं। शिक्षा के सभी तंत्रों में मिसिंग लिंक यही है कि शैक्षनिक संस्थाएं अपने विद्यार्थियों को यह सिखा जाने में अस्फल रहती है कि ज्यान के हासिल हो जाने के बाद वे अपने ज्यान को संगठित कैसे करे तथा उसका उप्योग कैसे करे। कई लोग यह मानने की गलती करते हैं कि चूंकि हेनरी फोर्ड बहुत कम समय के लिए स्कूल गए थे इसलिए उनके पास शिक्षा कम थ जो लोग यह गलती करते हैं वे दरसल शिक्षा का सही अर्थ नहीं समझ पाए हैं। विक्सित कर लिया है कि वह जो चाहता है उसे हासिल कर सकता है और इस प्रक्रिया में वह दूसरों को कश्ट नहीं पहुँचाता है। यानि वह इस बात का ध्यान रखता है कि उसकी स्वतंत्रता वहां से खतम होती है जहां से अगले की नाक शुरू होती है। प्रथम विश्वयुद्ध के दौरान शिकागो के एक अखबार ने कुछ संपाद किये छापे, जिसमें अन्यबातों के अलावा इस बात का जिक्र भी था कि हेनरी फोर्ड एक अज्यानी अमनपसंद है. फोर्ड ने इस वक्तवय पर आपक्ती जताई और उस अखबार के खिलाफ एक मुकदमा दायर कर दिया. जब मुकदमा कोर्ट में चला, तो अखबार के वकीलों ने अपनी बात को सही साबित करने के लिए फोर्ड को गवाही के लिए बुलाया ताकि जूरी के सामने यह साबित किया जा सके कि फोर्ड अज्यानी है. वकीलों ने फोर्ड से बहुत सवाल किये जिनसे यह साबित हो सके. हाला कि उनके पास कार बनाने का विशिष्ट ग्यान था, लेकिन बाकी सभी मामलों में उन्हें कतई कोई ग्यान नहीं था. फोर्ड से कुछ इस तरह के सवाल दागे गए, जिससे उन्हें नीचा दिखाया जा सके. बेनेडिक्ट अर्नाल्ड कौन थे? और 1776 के विद्रोह से निबटने के लिए ब्रिटेन ने कितने सैनिको को अमेरिका भेजा था? सारे प्रशनों को सुनने के बाद, अन्तिम प्रशनका फोर्ड ने कुछ इस तरह जवाब दिया, मुझे ब्रिटेन द्वारा भेजे गए सैनिको की सटीक संख्या तो पता नहीं है, परन्तु मुझे यह जरूर मालूम है कि जितने लोग वहा गए थे, उनमें से बहुत कम वापस लोटे, अन्तत फोर्ड इस तरह के बेहूदा प्रशनों के जवाब देते देते ठक गए और उन्होंने एक अजीब से सवाल का जवाब कटगरे में आगे तरफ जुकते हुए विरोधी वकील की तरफ उंगली दिखाते हुए दिया, आपके द्वारा पूछे गए बेहूदा प्रशनों का जवाब अगर मैं सचमुच देना चाहू तो मेरे ऑफिस की मेज पर कई बटन लगे हुए हैं, जिन्हें दबाकर मैं अपनी सहायता के लिए ऐसे आदमियों को बुला सकता हूँ जो उस विशय के प्रकांड विद्वान है, जिनसे मैं उस विशय प प्रशन का उत्तर दे सकते हैं, तो मैं इन प्रशनों के उत्तर मालूम करने के लिए अपने मन में धेर सारे सामान्य ज्यान का अध्यन करके क्यों भरू? इस जवाब में नी संदेह दम था. इस जवाब से वकील की हालत खसता हो गई. इस जवाब को सुनकर अदालत में मेरी नजर में हर वह व्यक्ती शिक्षित है, जो यह जानता है कि जरूरत के समय उसे इस विशय का ज्यान कहां से मिलेगा और उसे कार्य के रूप में उप्योग कैसे किया जा सकता है. अपने मास्टर माइंड समूह के सहयोग से हेनरी फोर्ड के पास वह सारा विशिष्ट ग्यान था, जिसकी उन्हें अमेरिका का सबसे धनी व्यक्ती बनने के लिए जरूरत थी. यह जरूरी नहीं है कि वह सारा ग्यान उनके दिमाग में ही हो. एंडू कार्नेगी ने यह स्विकार किया है कि उन्हें निजी तोर पर स्टील व्यवसाय के तकनीकी पक्ष के बारे में कतई कोई जानकारी नहीं थी, नहीं उन्हें यह सीखने की कोई रूचि थी. उन्हें सिर्फ उत्पादन और विक्री के विशिष्ट ज्यान की जरूर और शक्ती उस संगठित विशिष्ट ज्यान से प्राप्थ होती है. अगला पैराग्राफ उन लोगों को विश्वास और उम्मीद दे सकता है, जिनहीं इतनी अधिक जरूरी विशिष्ट शिक्षा नहीं प्राप्थ हो पाई जितना किसी कार्य के लिए जरूरी है. कभी कुछ लोग इतनी जरूरी आपचारिक शिक्षा न मिलने पर हीन भावना के शिकार हो जाते हैं. वह व्यक्ती जिसे यह पता होता है कि मास्टर माइंड समूह के लोगों से वह जानकारी प्राप्थ की जा सकती है, जो किसी विशेश कार्य के जरिये धन अर्जित करने के लि भी शिक्षित होने की कमी नहीं खली और नहीं उनकी गरीबी में मृत्यू हुई. हेनरी फोर्ड को भी बहुत ही कम शिक्षा प्राप्थ हुई. परन्तु उन्होंने काफी धन अर्जित कर लिया. एडिशन और फोर्ड को अधिक आपचारिक शिक्षा से वंचित होना फिर भी वे सफल हुए. यह तथ्य आज के युवा लोगों को बीच में पढ़ाई छोर देने के लिए प्रोचसाहित नहीं करती है. आज के दौर में व्यापार की अच्छी शुरुवात करने के लिए एक नियत औपचारिक शिक्षा की खास जरूरत होती है. बेशक ये लो पफलता हासिल करने के बाद उन्होंने युवाओ को अपनी पढ़ाई जारी रखने के लिए प्रेरित किया. यहां तक वे खुद इसका उदाहरन बने और अपना हाई स्कूल का डिपलोमा पढ़ाई छोड़ने के 45 वर्ष बाद हासिल किया. उन्होंने जनरल एजुकेशन गेड की परीक्षा में बैठे और उसे उत्तरीन किया. यह परीक्षा लगभग हाई स्कूल के समक्ष थी. उन्हें यह डिपलोमा उनके समुदाय के एक विशेश समारोह में दिया गया. थॉमस ने उस दिन विद्यालय के 500 विद्यार्थियों को समबोधित किया. हाई स्कू परन्तु अब मुझे ऐसा लग रहा है कि शिक्षा अरजित करने के लिए कभी भी देर नहीं होती है. उमीद है कि यह अन्य लोगों को भी प्रेरित करेगा. डिपलोमा हासिल करने के लिए प्रेना उन्हें तब मिली जब वे अपनी जीवनी डेव्ज वे को प्रोमोट करने के लिए देश के विभिन भागों में कार्यक्रमों में शामिल होते थे. कई शहरों में वे हाई स्कूल पास पत्रकारों से मिलते और बच्चों को अधिक से अधिक शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रेरित करते. पर उन्होंने बताया कि ये हाई स्कूल पास पत्रकार ब आपकी करनी और कथनी में इतना फर्क क्यों है सच बताओ मेरे पास कोई जवाब नहीं होता था इसलिए मैंने निर्णे लिया कि मैं हाई स्कूल डिपलोमा लेकर ही दमलूंगा अब उनका उद्देश उन लोगों को शिक्षा जारी रखने के लिए बढ़ावा देना है जिन्होंने किसी कारणवश बीच में ही पढ़ाई छोड़ दी है क्योंकि शिक्षा हासिल करने के लिए कभी देर नहीं होती है मैं लोगों को बताता हूँ कि अपनी उतनी पढ़ाई कर ले जितनी आप कर सकते है मैंने पढ़ाई छोड़ने के 45 वर्षों के बाद डिपलोमा हासिल किया सच ही तो है शिक्षा हासिल करने के लिए कभी देर नहीं होती थॉमस ने आगे जोड़ा अब तक मेरे जिन्दगी में प्राप्त उपलब्धियों में यह सबसे महत्वपून उपलब्धी है यह जानना जरूरी है कि ज्यान को कैसे खरीदा जाए सबसे पहली बात तो यह है कि आप यह जान ले कि आपको किस विशिष्ट ज्यान की जरूरत है साथ ही आपको यह भी पता होना चाहिए कि आप उस ज्यान से कौन सा लक्ष हासिल करना चाहते हैं बहुत हद तक जीवन में आपका प्रमुख लक्ष वह लक्ष है जिसके लिए आप काम कर रहे हैं यह तै करेगा कि आपको किस ज्यान की आवश्यक्ता है इस प्रश्न का जवाब मिल जाने के बाद आपका अगला कदम यह होगा कि आप वह सही जानकारी हासिल कर ले और इस ज्यान के विश्वसनिय स्रोतों को खोजें इन में से अधिक महत्व पूर्ण है एक अपना अनुभव और शिक्षा दो दूसरों के सहीयोग, मास्टर माइन्ड सहीयोग के द्वारा उपलब्ध अनुभव शिक्षा तीन कॉलेज और यूनिवर्सिटी चार सारवजनिक पुस्तकाले, इनसान ने अब तक जितना ज्यान हासिल किया है वह सारा ज्यान पुस्तकों और पीरियोडिकल्स के द्वारा हासिल किया जा सकता है पांच विशेश प्रशिक्षन कोर्स, खास तौर पर नाइट स्कूल और होम स्टडी स्कूल्स जब ज्यान हासिल किया जाए उसके बाद अपने निश्चित लक्षे के लिए योजना बना कर इस प्रयोग में लाया जाए ज्यान का कोई मूल्य ज्यान की जरूरत है फिर यह जाने की वह विशिष्ट ज्यान आपको किन विश्वस्निय श्रोतों से मिल सकता है तो हर क्षेत्र में सफल लोग अपने प्रमुख लक्ष बिजनस या प्रोफेशन से संबंधित विशिष्ट ज्यान हासिल करते ही रहते हैं यह सिलसिला कभी खत्म नहीं होता जो लोग सफल नहीं है वे आम तौर पर इस गलतफमी के शिकार होते हैं कि स्कूल की पढ़ाई खत्म होने के बाद सीखने का दौर समाप्थ हो जाता है सच्चाई यह है कि स्कूल की पढ़ाई तो सिर्फ विद्यार्थी को वह रास्ता भर है जिसके द्वारा व्यवाहरिक ज्यान हासिल किया जा सकता है आज का युग विशिष्टता का युग है कोलंबिया युनिवर्सिटी के प्लेस्मेंट डायरेक्टर रोबर्ट पी मूर ने इस सच्चाई को एक अख़बार में रिखानकित किया था कई वर्षों बाद रोजगार देने वाले कमपनी के सलाहकारों ने बताया कि नियोक्ता जो कैंपस में नौकरी के लिए छातरों को हायर करने जाते हैं वे किसी विशेश छेत्र जैसे बिजनस मैनेजमेंट, कम्प्यूटर साइन्स, मैथमेटिक्स, केमेस्ट्री जैसे विश्यो की पढ़ाई किये होते हैं उन्हें तवज्यो देते हैं क्योंकि ऐसे व्यक्तियों को बड़ी जल्द ही उत्पादन में लगाया जा सकता है, बजाए उन विद्यार्थियों के जिन्होंने कला की व्यापक किन्तु उत्पादन के लिहास से अनुपयोगी पढ़ाई की है कई ऐसे विद्यार्थी होते हैं, जिनमें बहुत योग्यता होती है, पर 18-20 वर्ष की उम्र में वे निश्चित नहीं होते, जिस वजह से वे किसी विशिष्ट कोस को नहीं चुन पाते हैं, जिससे उनका करियर बन सके इनमें से कई लोगों ने ग्रेजुएशन में विविद्पढ़ाई करने के बावजूद पोस्ट ग्रेजुएशन में करियर उपयोगी शिक्षा हासिल कर सकते हैं इस पुस्तक के युवा पाठको को किसी करियर उपयोगी कोर्स के लिए तब तक नहीं भागना चाहिए, जब तक वे इसके अवसरों और नुकसान की संपूर्ण जानकारी नहीं हासिल कर लेते हैं कई यूनिवर्सिटी और कॉलेज इन सभी के बारे में गाइडेंस उपलब्ध कराते हैं, जिससे विद्यार्थी अपने लिए सही निर्णाई ले सके अगर ऐसी कोई भी सुविधा उपलब्ध नहीं है, तो विद्यार्थीयों को इन क्षेत्रों के बारे में अधिक से अधिक पढ़ना चाहिए और अधिक से अधिक उन लोगों से बात करनी चाहिए, जो इस तरहे के क्षेत्र में कारियरत है हर करियर को यूनिवर्सिटी डिगरी की जरूरत नहीं होती आज के दौर में कुछ अलग तरहे के ट्रेनिंग कोर्स भी उपलब्ध है कई यूनिवर्सिटी ने उन लोगों के एजुकेशन प्रोग्राम शुरू किये हैं, जिनहें करियर उपयोगी ज्यान की जरूरत है कुछ सर्टिफिकेट प्रोग्राम भी उन लोगों के लिए चलाती है, जिनहें अपनी कोशल को अतिरिक्ट उपयोगी बनाना होता है ये कोर्स अधिकांशत है शाम को या फिर सप्ताहांत में दिये जाते हैं, जिससे नौकरी पेशा करने वाला व्यक्ती भी शामिल हो सके Home Study प्रोग्राम को Distance Learning प्रोग्राम के नाम से जाना जाता है जो पत्राचार या फिर इंटरनेट के माध्यम से उपलब्ध होते हैं सकते हैं. अगर इस तरह के कोर्स सावधानी से चुने गए हैं, तो ये आपको स्पष्टी करण और अधिक जानकारी के लिए मेल में बहुमुल्य उप्योगी शिक्षा उपलब्ध कराते हैं. इससे कोई फर्क नहीं पढ़ता कि आप कहा रहते हूं. आजकल लगातार बदल रही अर्थव्यवस्था के कारण यह हजारों लोगों के लिए बहुत जरूरी हो गया है कि उनके पास पैसा कमाने के अन्यसाधन भी होने चाहिए. ऐसा कब समया आजाए कि उन्हें नौकरी से हाथ गवाना पड़े और उन्हें नई नौकरी की तलास करनी पड़ जाए. कभी कभी कोई सामान नहीं बिक रहा होता है तो अच्छा व्यापारी उसे सामान को उस दूसरे प्रोड़क्ट के साथ बेच देता है जिसकी अधिक डिमांड होती है. अगर उनकी सर्विस आपेक्षित परिणाम नहीं दे पा रही है तो उन्हें अपने प्लान में बदलाव करने की जरूरत होती है जहां से उन्हें बहतर परिणाम हासिल हो सके जिन लोगों ने स्कूलिंग के बाद सीखना छोड़ दिया वे लोग संपूर्ण जीवन मध्यमवर्गिय जीवन यापन करते हैं सफलता का द्वार लगातार सीखने के रास्ते से खुलता है आएए एक विशिष्ट उदाहरन लेते हैं ग्रॉसरी स्टोर के एक सेल्समेन ने अचानक अपने आपको बेरोजगार पाया क्योंकि उसके पास बुक कीपिंग का कुछ अनुभव था इसलिए उसने एकाउंटिंग का कोर्स किया उसने अपने आपको बुक कीपिंग और आफिस उपकरनों के नवीनतम रुपों से परिचित करवाया और उसने खुद का बिजनस शुरू करने की दिशा में कदम रखा उसने अपने काम की शुरुवात उसी ग्रॉसर से की जिसके लिए वह पहले काम किया करता था इसके बाद उसने एक सौ से अधिक व्यापारियों से कॉन्ट्राक्ट किया कि वह उनका हिसाब किताब रखेगा और बदले में नाममात्र का मासिक शुल्ट लेगा उसका विचार इतना व्यवहारिक था कि जल्दी ही उसे एक छोटे डिलवेरी ट्रक में एक पोर्टेबल ऑफिस बनाना पड़ा जिसमें आधुनिक बुक्कीपिंग वाहनों का एक दस्ता है और उसके पास सहयोगियों का एक बड़ा स्टाफ है जिनके द्वारा वह छोटे व्यापारियों को बहुत कम कीमत में बहुत ज्यादा और बहुत उंदा एकाउंटिंग सेवा देता है विशिष्ट ज्यान और कल्पनावे तत्व थे जिनके कारण यह अध्भुत एवन सफल बिजनस बन पाया पिछले साल इस बिजनस के मालिक ने जितना इंकम टैक्स चुकाया वह उस आदमी से दस गुना था जो उसे तब होती थी जब वह ग्रॉसरी की दुकान में सेल्समेन हुआ करता था इस सफल बिजनस की शुरुवात सिर्फ एक विचार से हुई बेरोजगार सेल्समेनों को यह विचार देने के बाद मैं अब एक और विचार देना चाहता हूँ जिसमें इससे भी ज्यादा आमदनी की संभावना है यह विचार उस सेल्समेन द्वारा सुझाया गया था जिसने सिल्लिंग छोड़ दी और वह होलसेल्स तरपर बुक्कीपिंग के बिजनस में गया जब उसकी बेरोजगारी की समस्या के बारे में यह प्लान सुझाया गया तो उसने तुरंत कहा मुझे विचार पसंद आया परंतु मैं नहीं जनता की इसे क्ष में कैसे बदला जाएं दूसरे शब्दों में उसने शिकायत की की बुक्कीपिंग का ज्यान हासिल करने के बाद उसे यह मालूम नहीं था उसकी मार्केटिंग कैसे की जाएं इसलिए उसने एक और समस्या की जिसे सुलजाया जाना था एक युवा महिला टाइपिस्ट की मद्ग से इसने पूरी कहानी लिखी और एक बहुत आकरशक पुस्तक तयार की जिसमें बुक्कीपिंग के नए सिस्टम के लाभों का वर्णन किया गया था सभी पृष्ठों को सुन्दर्ता से टाइप किया गया और एक साधारन स्क्रैप बुक में लगा दिया गया जिसमें नए बिजनस की कहानी इतने प्रभावी धंग से कही गई थी कि इसके मालिक के पास इतने ज्यादा अकाउंट आ गए कि उन्हें संभालने में उसे बड़ी मसकत करनी पड़ी देश भर में ऐसे हजारों लोग है जिन्हें ऐसे मार्केटिंग विशेशग्य की सेवाओं की जरूरत है जो उनकी व्यक्तिगत सेवाओं की मार्केटिंग कर सके और उनके लिए एक आकर्शक बायोडाटा तयार कर सके यहां पर जो विचार दिया जा रहा है, वह आवश्शक्ता की उपज था, आपात कालीन परिस्थिती में उठाया गया कदम था, परन्तु इससे एक से अधिक लोगों का भला हुआ वह महिला जिसके दिमाग में यह विचार आया, उसकी कलपनाशक्ती बहुत पैनी थी, उसने ततकाल समझ लिया कि इस विचार में एक नए प्रोफेशन को शुरू करने की ताकत थी, जिसके द्वारा उन हजारों लोगों के सेवा की जा सकती थी, जिन्हें व्यक्तिगत सेवा की मार्केटिंग करने के अपने पहले प्लान में ततकाल सफलता मिली तो उसे प्रेणा मिली, इसके बाद उस उरजावान महिला ने अपने पुत्र की इसी तरह की समस्या का समाधान खोजा, उसका पुत्र अभी अभी कॉलेट से निकला था, परंतु उसे नौकरी नहीं मिल पा रही थी, उस महीने ने अपने पुत्र के लिए जो मार्केटिंग प्लान बनाया, वह व्यक्तिगत सेवाव को बेचने का मेरे द्वारा लिखा गया सर्वश्रिष्ट उदाहरण है, जब प्लान पुस्तिका पूरी हुई तो इसमें टाइप किये हुए 50 पेज थे और सम पूर्ण जानकारी दी गई थी, इस प्लान पुस्तिका में यह भी बताया गया था कि उसके पुत्र को किस तरह का पद चाहिए, इसके अलावा इसमें यह भी स्पष्ट रूप से बताया गया था कि वह उस पद पर किस तरह काम करेगा, प्लान पुस्तिका की तैयारी में कई सप्ताह की मेहंत लगी, जिस दौरान उस महिला ने अपने पुत्र को हर दिन सार्वजनिक लाइब्रेरी में भेज जहां से वह अपनी नौकरी से जुडी हुई सर्वश्रिष्ट किताबों से डाटा लेकर आता, उसने अपने पुत्र को उसके संभावित नियोकता के सभी प्रतियोगियों के पास भी भेज और यह महत्वपून जानकारी हासिल करवाई कि उनके लिए बिजनस की कौन सी विधिया महत्वपून है, प्लान बनाने में यह जानकारी बहुत महत्वपून साबित हुई क्योंकि इसके द्वारा यह जाना गया कि वह अपने आपेक्षित पद पर किस तरह कान करेगा जब प्लान बन कर तैयार हो गया तो इसमें आधा दर्जन से अधिक श्रिष्ट सुझाव थे जिनके द्वारा संभावित नियोक्ता को लाब हो सकता था और उसका बिजनस को बहतर बन सकता था आपकी इच्छा हो सकती है कि आप पूछे नौकरी हासिल करने के लिए इतनी मसकत करने की क्या जरूरत है इसका जवाब यह है किसी काम को अच्छी तरह से करने में थोड़ी मसकत हो जाती है तो कोई बुरा नहीं है उस महिला ने अपने पुत्र के हितो को ध्यान में रखते हुए जो प्लान बनाया उससे उसे पहले ही इंटरव्यू में वह नौकरी मिल गई जिसके लिए उसने आवेदन किया था और उसे वही वेतन दिया गया जो उसने माग था यही नहीं इससे भी ज्यादा महत्वपून बात यहा है कि उसे नीचे के स्टार से शुरुवात नहीं करनी पड़ी उसने जूनियर एगजीक्यूटिव के पद पर एगजीक्यूटिव की तनक्वाह पर अपना कैरियर शुरू किया इतनी मसक्कत क्यों करना इसलिए क्योंकि अगर इस युवक ने नीचे से शुरुवात की होती और उसने निरंतर तरक्की की होती तो उसे इतने उपर उठने में कम से कम 10 साल का समय लगता जबकि सुनियोजित प्रस्तुती की वजह से उसे एक ही जटके में वह नौकरी मिल गई नीचे से नौकरी शुरु करना और उपर के पदों पर निरंतर तरक्की करने का विचार हाला की दमदार नजर आता है परंतु इसमें सबसे बड़ी आपत्ती यह है ज्यादा तर लोग नीचे से शुरुवात करते हैं और वे अपने सर को इतना उपर नहीं उठा पाते की अफसर उन्हें देख पाए और इसलिए वे हमेशा नीचे ही बने रहते हैं हमें यह भी याद रखना चाहिए कि नीचे से जो द्रिश दिखता है वह इतना आकर्शक नहीं होता इसमें महत्वकाशा का गला घुटने की प्रवत्ती होती है हम इसे रूटीन में फस्तना भी कह सकते हैं जिसका अर्थ यह है कि हमें इसकी आदत पढ़ जाती है इसलिए हम अपनी तक्दीर को स्विकार कर लेते हैं और डेली रूटीन की आदत डाल लेते हैं यह आदत अंतह इतनी प्रवल हो जाती है कि हम इससे बाहर निकलने की कोशिश करना ही छोड़ देते हैं यह एक और कारण है जिसकी वजह से हमें सबसे नीचे की पायदान से एक या दो पायदान उपर से शुरुवात करनी चाहिए ऐसा करने से आदमी यह आदत डाल लेता है ताकि वह अपने चारो तरफ देख सके की लोग किस तरह आगे बढ़ रहे हैं फिर वह अफसरों को पहचान सके और उन्हें गले लगा कर बिना जिजक आगे बढ़ सके डैन हैल्पिन का उदाहरन एक बहुत अच्छा उदाहरन है अपने कॉलेज के दिनों में वे प्रसिद्ध 1930 नेशनल चैंपियंशिप नोट्रे डेन फुटबॉल टीम के मेनेजर थे जब यह स्वरगिय निउट रोकने के निर्देशन में थी हैल्पिन ने बड़े ही निराश जनक समय में अपना कॉलेज पूरा किया क्योंकि उस वक्तमंडी के कारण नौकरिया कम हो गई थी इसलिए इंवेस्टमेंट बैंकिंग और मोशन पिक्चर्स में हाथ पावन मारने के बाद उन्होंने अपने भविश्य की संभावना का पहला कदम पहचाना कमिशन बेसिस पर बिजली के हेरिंग एड्स बेचना लगभग दो सालों तक उसने यह काम लगातार किया हाला कि वह इस काम को कत्री पसंद नहीं करता था और वह कभी उपर नहीं उठ पाया होता अगर उसने अपने असंतोश को दूर न किया होता उसने सबसे पहले तो वह लक्ष बनाया कि वह अपनी कमपनी का असिस्टेंट सेल्स में नेजर बने और उसे यह नौकरी मिल गई उपर की तरफ उठाए गए इस कदम ने उसे भीड के इतना उपर उठा दिया जिससे वह अधिक बड़े अफसर देख पाया इसके अलावा उसने अपने आपको इतना उपर उठा लिया था जहां अफसर उसे देख सके उसने अपने हेरिंग एड बेचने के मामले में इतना शांदार रिकॉर्ड बनाया था कि प्रतिद्वंदी कमपनी डिक्टोग्राफ प्रोड़क्ट कमपनी के चैर्मैन आम एंड्रयूज ने यह जानना चाहा कि आखिर आखिर डैन हेल्पिन नाम का यह आदमी कौन है जो लंबे समय से काम कर रही डिक्टोग्राफ कमपनी की सेल इतनी कम करवा रहा है उसने हेल्पिन को मिलने के लिए बुलाया जब इंटरव्यू खतम हुआ तो हेल्पिन नया सेल्स मेनेजर बन गया जिसे अकाउस्तिकन डिवीजन का चार्ज दे दिया गया था फिर यह देखने के लिए कि युवा हेल्पिन किस मिक्टी का बना है मिस्टर एंडर्यूस तीन महीने के लिए फ्लोरिडा चले गए और हेल्पिन को सूखे हाल पर छोड़ दिया चाहे वह डूबे या मरे वह डूबा नहीं निव्ट रोकने की भावना सारी दुनिया उगते हुए सूरच को प्रणाम करती है दूबते हुए सूरच को कोई देखता भी नहीं ने उसे प्रेरित किया उसने अपने काम को इतने बढ़िया ढंग से किया कि वह अपनी कमपनी का वाइस प्रेजिडेंट चुन लिया गया यह एक ऐसा पद था जिसे अधिकांश लोग दस साल की निष्ठा भरी महंत के बाद हासिल करके गर्व का अनुभव करते हैल्पिन को यह पद 6 महीने से भी कम में मिल गया था इस पूरी फिलोसफी में मैं इस बिंदु पर जोर देने की कोशिश कर रहा हूं कि अगर हम चाहे तो हम उन परिस्थितियों को नियंतरित करने में सक्षम है जिनके द्वारा हम उचे पदों पर पहुँचते हैं या नीचे ही बने रहते हैं इस बात पर जोर देने की कोशिश कर रहा हूं कि सफलता और असफलता दोनों ही बहुत हद तक आदत परिणाम है मुझे जरा भी संदेह नहीं है कि अमेरिका के महानतम फुटबाल कोच के साथ करीबी रूप से जुड़े रहने के कारण डैन हैल्पिन मन में सरवश्रिष्ट बनने की प्रबल इच्छा थी जिसने नोट्रे डेन फुटबाल टीम को विश्वप्रसिध बनाया यह सच है कि हीरो का अनुसर्ण एक बहुत अच्छा विचार है बशर्ते आप विजेता का अनुसर्ण करे असफल्ता और सफल्ता दोनों ही स्थितियों में बिजनस सहियोगी महत्वपून होते हैं इस सिधान्त में मेरा विश्वास तब सही साबित हुआ जब मेरा पुत्र ब्लेर डैन हैल्पिन के साथ एक पद के बारे में चर्चा कर रहा था प्रतियोगी कमपनी उसे जितनी तंख्वयाह देती श्रीमान हैल्पिन ने उसके सामने प्रारंभ में उससे आधी तंख्वयाह का प्रस्ताव रखा मैंने अपने पुत्र पर पिता की हैसियत से भावनात्मक दबाव डाला और उसे राजी कर लिया कि वह श्रीमान हैल्पिन के साथ काम करे मैंने ऐसा इसलिए किया क्योंकि मेरा विश्वास है कि ऐसे आदमी के साथ करीबी संबंध बनाना एक अमुल्य अनुभव है जो परिस्थितियों के साथ कभी समझोता नहीं करता इस लाब को धन से नहीं तौला जा सकता है माइकल जोर्डन हर कदम में बड़ी महंत की जिसकी वजह से वे अपने युग के सबसे महान एथलीट्स में से एक बने उनके पास जीतने के लिए द्रिड शक्ती थी और खुद को शेप में रखने और अपना बेस्ट खेलने के लिए असीम इच्छा शक्ती थी वह दिन प्रति दिन अपने मानकों को उचा करने और अपने रिकॉर्ड को सुधारने के लिए प्रतिबध थे जोर्डन ने बच्पन में ही यह तथ्य सीखिया था हाई स्कूल में उन्हें टीम से निकाल दिया गया था पर उनकी टीम में वापस लोटने की प्रतिबधता ने उन्हें अधिक अभ्यास करने के लिए प्रेरित किया जो वे आज भी अनुसर्ण करते हैं वे हर कदम को चुनौती की तरहे लेते हैं और हर नए वर्ष को उम्मीदों की तरहे स्वागत करते हैं खेल से कुछ वर्ष दूर रहने के पश्चात जब उन्होंने बास्केट बॉल में वापसी की तो उनके आलोचकों ने कहना शुरू कर दिया कि उनका शिखर का वक्त जा चुका है अब वे धीरे पड़ गए हैं और कोई भी चैंपियंशिप जीत नहीं सकते उन्होंने इस आलोचना को चुनौती की तरहे लिया वे और अधिक मिहंत करने लगे हमेशा से अधिक उन्होंने परसनल ट्रेनर के साथ एक वर्ष का ट्रेनिंग प्रोग्राम प्लान किया अपने जिन पर और अधिक मिहंत करने लगे उन्होंने पाया कि जैसे जैसे आगे बढ़ते हो वैसे वैसे शरीर के लक्षन आपको बताने लगते हैं कि शरीर को किस तरह ऐसे शेप में लाया जा सकता है जिससे चैंपियन्शिप स्थर पर लगातार खेला जा सके परिणाम बहुत बढ़िया निकले जॉर्डन ने अपनी टीन को 1996 और 1997 के चैंपियन्शिप में जीत दिलाई और खुद दोनों ही वर्ष मोस्ट वलुएबले प्लेयर का खिताब भी ले गए माइकल जॉर्डन की द्रिड़ता हमें यह सिखाती है कि किसी तरह प्रतिबध होकर अपने उम्र और अपने आलोचकों से आगे बढ़ा जा सकता है प्रतिबधता सिर्फ पहला कदम है इसके बाद कठिन परिश्रम, शारिरिक और मानसिक व्यायाम भी बहुत जरूरी है जो आपको शिखर पर पहुँचा सकता है नीचे से शुरू करना ठीक नहीं है किसी भी आदमी के लिए निकाल स्थान बोरियत भरा, भयावा और लाभीन स्थान है इसलिए मैंने इस बारे में इतने विस्तार से बताया है कि अगर सही योजना बनाई जाएं तो नीचे शुरूरात करने को किस तरह रोका जा सकता है जिस महिला ने पाने बेटे के लिए पर्सनल सर्विस सेल्स प्लान बनाया था, उसे देश भर से लोगों के यह आगरह मिले की वह उनके लिए भी इसी तरह के प्लान बना दे ये सभी लोग उसका सहयोग थे ताकि उन्हें अपनी व्यक्तिगत नौक्रियों के बदले अधिक धन प्राप्थ हो सके हमें यह नहीं मान लेना चाहिए कि उस महिला की योजना सिर्फ चतुराई भरी सेल्समेंशिप थी, जिसके द्वारा वह उन लोगों को उन्ही के सेवाओं के बदले में अधिक धन दिलवाती थी, जिन्हें वे पहले कम दामों में बेच रहे थे वह व्यक्तिगत सेवाओं के विक्रेता के अलावा उनके खरीदार का भी ध्यान रखती थी और इसलिए वह इस तरहे की योजना बनाती थी, जिससे नियोक्ता को उस अतरिक्ट धन के बदले में पूरा मूल्य मिले अगर आपके पास कलपना है और अगर आप अपनी व्यक्तिगत सेवाओं के बदले में अधिक लाभदायक विकल्प खोज रहे हैं तो यह सुझाव आपके लिए प्रेरक साबित हो सक्त है इस विचार से इतनी अधिक आमदनी संभव है जो औसक डॉक्टर वकील या इंजिनियर को भी नहीं होती जिसने कॉलेज में कई साल तक अपने विशय की शिक्षा हासिल की है दमदार विचारों की कोई निश्चित कीमत नहीं होती सारे विचारों के पीछे विशेशगीय ज्यान होता है दुर्भाग्य से जिन लोगों के पास प्रचुरता में धन नहीं होता, उनके लिए विचारों की तुलना में विशिष्ट ग्यान अधिक प्रचुर मात्रा में होता है और अधिक आसानी से हासिल किया जा सकता है इस सच्चाई के कारण उस आदमी की शाश्वत मांग रहती है और उस आदमी के सामने अथाह अवसर होते हैं जो व्यक्तिगत सेवाव को बेचने में लोगों की मद्द करने में सक्षम है सक्षम्ता का अर्थ है कलपना वह गण जो विषिष्ट ग्यान को विचारों से जोड़ता है एक ऐसी व्यवस्थित योजना के रूप में जिसका लक्ष होता है अधिक धन प्रदान करना अगर आप में कलपना है तो यह अध्याय आपको एक विचार प्रदान कर सकता है जिससे आपको वह दौलत मिलनी शुरू हो जाएगी जिसकी आप इच्छा रखते हैं याद रखे विचार बहुत ही महत्वपूर्ण है विशिष्ट ग्यान आपको कहीं पर भी मिल सकता है यानि किसी भी चौराहे पर या गली में